नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online for you पर। दोस्तों, एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हुए हैं। अगर आपने भी प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत अकाउंट खुलवाया हुआ है या फिर आप अकाउंट खुलवाना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत कई प्रकार के लाभ दिए जाते हैं, जो कि दोस्तों सभी व्यक्तियों को नहीं पता है। जैसे कि दोस्तों आपको बता दें कि जिन व्यक्तियों का, जिन महिलाओं का प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत अकाउंट खुला हुआ है, उनको दस हज़ार रुपये तक का लाभ दिया जाता है, चाहे यह पैसा आपके अकाउंट में हो या ना हो, तब भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं, इसका लाभ आप उठा सकते हैं। दोस्तों, दस हज़ार रुपये आप अपने अकाउंट से निकलवा सकते हैं, चाहे आपके अकाउंट में है या नहीं है। अब यह लाभ किन किन महिलाओं को, किन किन पुरुषों को मिलता है, उसके बारे में भी आपको डिटेल वाइज जानकारी दी जाएगी। अगर आप भी चाहते हैं कि आप अकाउंट से दस हज़ार रुपये निकाले तो इस वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। इसका क्या प्रक्रिया है, क्या पूरा प्रोसेस है, वह दोस्तों हम आपको वीडियो के माध्यम से बताएंगे। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिए ताकि और भी व्यक्ति इसके बारे में जानकारी प्राप्त कर सकें। दोस्तों, अगर आप प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत अकाउंट खुलवाना चाहते हैं तो आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आकर दोस्तों अप्लाई कर सकते हैं और दोस्तों आप इसके बारे में संपूर्ण जानकारी भी प्राप्त कर सकते हैं। या फिर दोस्तों आप अपना जो अकाउंट है वह किसी भी बैंक में जाकर खुलवा सकते हैं। अब दोस्तों जो आपको दस हज़ार रुपये दिए जाएंगे वह किन महिलाओं को, किन व्यक्तियों को दिए जाएंगे और क्या उसका प्रोसेस है, उसके बारे में दोस्तों हम आपको यहाँ पर डिटेल वाइज जानकारी दे देते हैं। दोस्तों, प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत जीरो बैलेंस पर खाता खोला जाता है। सरकार ने बिना बैंक खाते वाले व्यक्तियों को कई लाभ प्रदान करने के लिए महत्वपूर्ण कदम उठाए हैं। प्रधानमंत्री जनधन खाता धारकों को खाता मेंटेन करने के लिए मिनिमम बैलेंस की भी आवश्यकता नहीं है। जैसे दोस्तों, अगर आप जनधन खाते में अकाउंट ना खुलवा कर अगर आप किसी अदर बैंक में अकाउंट खुलवाते हैं तो आपको वहां पर अपने बैंक में पाँच सौ रुपये या फिर एक हज़ार रुपये या फिर दो हज़ार रुपये आपको रखने होते हैं। अगर आप इन पैसों से कम अपने अकाउंट में पैसे रखते हैं तो दोस्तों उसका चार्ज लगता है, आपसे पैसे ले लिए जाते हैं या फिर आपके अकाउंट से पैसे काट लिए जाते हैं। लेकिन दोस्तों जो प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत अकाउंट खोला जाता है उसमें आपको कोई भी पैसा रखने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि दोस्तों हमने आपको बताया कि अदर बैंक में आपको चार्ज देना होता है, लेकिन इस बैंक में आपको कोई भी चार्ज नहीं देना होता है, चाहे आप अपने अकाउंट में पैसे रखें या ना रखें। ठीक है दोस्तों, आपका एक भी रुपया इसमें से नहीं कटेगा। अब दोस्तों आपको जानकारी के लिए बता दें कि यह प्रधानमंत्री जनधन खाता बैंक के सेविंग अकाउंट की ब्याज दर पर काम करता है। इसके अलावा यह योजना एक ड्राफ्ट सुविधा और धन के सरल हस्तांतरण की सुविधा भी प्रदान करती है। जी दोस्तों, आपको यहाँ पर और ड्राफ्ट की सुविधा दी जाती है और और भी कई प्रकार की जो सुविधाएं हैं वह जनधन अकाउंट के ज़रिए आप प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों आपको बता दें कि प्रधानमंत्री जनधन योजना एक वित्तीय समावेशन योजना है। यहाँ सरकार ने लोगों को घर में कम से कम एक बैंक खाता खोलने में मदद की है। दोस्तों अगर आपने अभी तक अकाउंट नहीं खुलवाया तो आप अकाउंट खुलवा लीजिए और इससे दोस्तों आप भी लाभ प्राप्त कर सकते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कोरोना महामारी के दौरान pradhan mantri garib kalyan yojana के अंतर्गत राहत पैकेज दिए गए हैं। जब दोस्तों पाँच पाँच सौ रुपये आपके भी अकाउंट में आए होंगे, वे सरकार द्वारा दोस्तों आपके बैंक अकाउंट में दिए गए हैं। दोस्तों अगर आगे भी कुछ ऐसी खुदा ना चाहे ऐसी दुर्घटना होती है या फिर दोस्तों ऐसी महामारी आती है तो ऐसी सिचुएशन में सरकार द्वारा आपके अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र किया जाएगा। केवल और केवल प्रधानमंत्री जनधन योजना के अकाउंट में ही यह पैसा ट्रांसफ़र किया जाएगा, ना कि दोस्तों किसी अदर बैंक में। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों आपको बताते हैं कि जो एक हज़ार रुपये है, सॉरी दस हज़ार रुपये हैं, वह आप किस प्रकार से उठा सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि रिपोर्ट के अनुसार जनवरी 2021 तक इस योजना से इकतालीस पॉइंट छः करोड़ व्यक्तियों को लाभ हुआ है और योजना में खाता धारकों के पीएम जनधन खाते में दोस्तों आप यहाँ पर जान सकते हैं कि कितने पैसे हैं, इतने पैसे सरकार द्वारा राशि डाली गई है, यानी कि जो लाभ दिया गया है इतने पैसे सभी के पाँच पाँच सौ रुपये ट्रांसफ़र किए गए हैं। अब दोस्तों जो ओवरड्राफ्ट की सुविधा है वह कौन व्यक्ति ले सकता है और किस प्रकार से आप ले सकते हैं, चाहे आपके अकाउंट में हो या फिर ना हो।
दोस्तों आपकी जानकारी लिए बता दें कि जो पहले आपको ओवरड्राफ्ट दिया जाता था वह पाँच हज़ार रुपये का ओवरड्राफ्ट आपको दिया जाता था, जिसको बढ़ाकर अब सरकार द्वारा दोगुना कर दिया गया है। दोस्तों दस हज़ार रुपये कर दिए गए हैं। दोस्तों दस हज़ार रुपये तक के ओवरड्राफ्ट की सुविधा भी इसके तहत मिलती है और दोस्तों यहाँ सरकार द्वारा खाता धारक के रूप में महिलाओं को प्राथमिकता दी जाती है। यानी दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर इन महिलाओं को, जो महिला होती है, महिलाओं को सबसे पहले दस हज़ार रुपये दिए जाएंगे। और साथ ही दोस्तों यह लाभ कौन-कौन ले सकता है और क्या उम्र होनी चाहिए, यह भी दोस्तों हम आपको जानकारी देते हैं। दोस्तों आपकी जानकारी लिए बता दें कि प्रधानमंत्री जनधन योजना ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों इसमें कौन व्यक्ति आवेदन कर सकता है, कौन नहीं कर सकता है, सबसे पहले तो हम आपको यह जानकारी देते हैं। तो अगर आप भी प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत आवेदन करते हैं या फिर अपने बच्चे का आप आवेदन करवाना चाहते हैं, अकाउंट खुलवाना चाहते हैं, तो उनकी उम्र 10 वर्ष होनी चाहिए या फिर उससे अधिक होनी चाहिए, तभी आप jan dhan yoजना के अंतर्गत अकाउंट खुलवा सकते हैं। साथ ही 18 से और 65 वर्ष के बीच की अगर आपकी आयु है तो आप ओवरड्राफ्ट प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों यानी कि दस हज़ार रुपये आपके अकाउंट में है या नहीं है तो आप उसे निकलवा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर आप निकलवाना चाहते हैं तो जहां पर अभी आपने अकाउंट खुलवाया हुआ है आप बैंक मैनेजर से जाकर बात कर सकते हैं। अगर आपकी आयु 18 से 65 वर्ष के बीच है तो आप इसका लाभ उठा सकते हैं। आप अपने अकाउंट से दस हज़ार रुपये तक का निकाल सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। आपको जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। और अगर आप चाहते हैं कि ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी आपको मिलती रहे तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। दोस्तों आपसे निवेदन करेंगे कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिए। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। दोस्तों तो मिलते हैं पुनः नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, नई भर्ती के साथ।